शनि फोर्थ हाउस में होता है, किसी भी घर में अगर शनि फोर्थ में आता है तो उसकी मदर को कैंसर, आगे उसके लिए भी डर, तो उसको हमें शनि से रिलेटेड ही उपाय कराने पड़ते हैं। अब जैसे 250 ग्राम इमली जो बिना सीड वाली है वो एंटी क्लॉक उतारनी है जो पेशेंट है उसके ऊपर से, और वैसे ही डालनी होती है पिग्स के आगे, जब पिग्स होते हैं ना उनको डाली जाती है, because अगर वो पिग खाते हैं तो वो बीमार भी हो जाते हैं, लेकिन कई लोग डालने नहीं देते इसको, नहीं तो पीपल के पेड़ के नीचे रखें। ऐसे कम से कम सेवन सैटरडे करिए, आप देखिए आपको रिजल्ट मिलेगा ज़रूर।
तो जो कैंसर से पीड़ित है अगर वो ये उपाय करते हैं तो निश्चित ही उनको फल मिलेगा।
बिल्कुल। एक उपाय और है इसका, जैसे कि कभी इमली नहीं होती तो आप 250 ग्राम खजूर भी ले सकते हैं जो बिना सीड वाले होते हैं, वो भी एंटी क्लॉक उतारे, लेकिन इनको हमें भैंसों के आगे डालना है जो यमराज की सवारी होती है, है ना, भैंसे यमराज की सवारी है।
जी। बिल्कुल।
ऐसे अगर आप भैंसों के आगे डालोगे और वो खा लेते हैं तो आपकी बीमारी धीरे धीरे ठीक होने लग जाती है। जिसको गठिया हो जाता है, किसी को लंबी बीमारी चल रही है, सांस की बीमारी है, बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जिसका अकेला ये दो उपाय हैं। जो शुगर है, थायराइड है, हड्डियों की बीमारी है, सब चीज़ों का ये एक रामबाण उपाय है।
हम्म हम्म।
ये दो उपाय कर लो, आपको फ़र्क पड़ेगा ही पड़ेगा। तीसरा उपाय मैं आपको और एक बताती हूँ, because लोगों को रेमेडीज़ चाहिए, है ना, उनको उनको ये नहीं पता राहु केतु कहाँ बैठे, शनि कहाँ बैठे हैं। तो आपने एक एक रुपए के नौ सिक्के फ्राइडे नाइट को अपने तकिए के नीचे रखने हैं और सैटरडे को उसको ग्रेवयार्ड में फेंक देना है। ये उपाय अगर आप बंद नहीं करोगे तो जीवन में आपको कभी कोई बीमारी नहीं पकड़ेगी, ना तो पैसे रुकेंगे, ना कोई हेल्थ इश्यूज आएगा, घर में क्लेश नहीं होंगे, वैसे आप खुश रहने लग जाओगे। Because हम जब ग्रेवयार्ड में फेंकते हैं तो अपनी दुख, दरिद्रता, कष्ट सब फेंक देते हैं, है ना, तो इससे बेस्ट उपाय नहीं है।
जैसे कि अभी आप बात कर रहे हो कि हमने बात की पिग्स को इमली डालने की जिनको कैंसर से जो पीड़ित हैं, और अभी आपने बात की भैंस के आगे अगर हम खजूर खिलाते हैं।
खजूर, जी।
कई लोग इस इस बात से, मतलब आपने बात की तो मेरे दिमाग में एक बात आई कि कई लोग रूटीन में गाय को रोटी देते हैं या फिर बोलो कि हफ्ते में एक दो बार देते हैं, तो इस गाय को रोटी देने के पीछे भी कई फायदे होते हैं?
जी। जी, वो बुध अच्छा होता है। अब बुध अगर वक्री हो, नीच का हो, है ना, तो हमें बुध को अच्छा करना पड़ता है। बुध हमारी बुद्धि का कारक है, है ना।
हम्म।
कई लोगों की बुद्धि काम नहीं करती, अपनी ज़्यादा बुद्धि चला के नुकसान कर लेते हैं, चाहे शेयर मार्केट हो, चाहे फ्रेंडशिप हो, किसी भी चीज़ का बुध हमारा ब्रेन है। जिसका बुध वक्री है उसका ब्रेन कभी भी सही नहीं रहेगा, वेवरिंग माइंड रहेगा उसका।
अच्छा।
छः आठ बारह में बुध चला गया तो भी वो तकलीफ देगा, है ना। कभी भी छः आठ बारह में अगर बुध चला जाए, घर में तुलसी भी नहीं लगाते, उस घर में तुलसी लगेगी तो भी आपको हेल्थ इश्यूज आएंगे, है ना। तो इसलिए हमें गाय को जो सेवा करते हैं, हम अपना बुध अच्छा करते हैं, उनको पालक खिलाते हैं, गौशाला में चारा देते हैं, हरी दाल भिगोकर अगर आप बर्ड्स को डाल दो, गाय को डाल दो, तो भी हमारा बुध बहुत अच्छा होता है।
अच्छा।
दो मेल पैरेट्स लेके आओ, उनको खाना खिलाओ, उन्हें उड़ा दो, तो भी बुध बहुत अच्छा हो जाता है। अगर फॉरेन जाना है, आपका वीज़ा नहीं लग रहा, आप उनको पैरेट्स को दो मेल पैरेट्स खरीदो, तीन बुध और उन्हें खाना खिलाओ, उनको उड़ा दो।
अच्छा,
हो ही नहीं सकता आपका वीज़ा ना लगे।
जिन लोगों का वीजा नहीं लग गया लग रहा उनको मेल दोनों जो पैरेट है मेल लेके आए।
दोनों पैर मेल लेने हैं, ऐसे तीन वेनसडे करने हैं, यानी कि इस Wednesday to next Wednesday to उसके नेक्स्ट वेनसडे टू।
हम्म, और ये बड़ा ही छोटा सा और
छोटा सा उपाय है और आपका काम होगा ही होगा।
हम्म, जिन लोगों का वीजा नहीं लग, और मुझे लगता है आजकल 80% लोग जो हैं वो बाहर जाना चाहते हैं और ये बड़ा ही आसान सा उपाय है।
बड़े लोगों को कराया और रिजल्ट भी मिला। बहुत आसान उपाय है।
अच्छा, एक नज़र लगने की बात, जैसे कि हम बहुत सारे छोटे छोटे टिप जो हमारी दादी नानियाँ करती आ रही हैं, फटकड़ी, कोयला, तो ऐसे 1 से 9 नंबर जैसे कि हम काउंट करते हैं 1 2 3 4 5 वाले जो बर्थ डेट के अकॉर्डिंग आप बताते हो, तो 1 से 9 नंबर वालों के लिए बताइए कि अगर बुरी नज़र के लिए उनके लिए कौन सा ऐसा टोटका है जो बुरी नज़र से बचा सकता है?
हम्म, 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 हम्म। मैं सब नंबर्स का टोटल एक ही उपाय है। आप क्या करो, लहसुन की माला बनाओ, ग्यारह लहसुन की माला बनाओ। आप जिसको भी कोई नज़र लगी है रात को पहना दो और सवेरे उसको जला दो, जला दो।
लहसुन को? अच्छा।
आप फिर देखो कैसे नज़र उतरती है। उसको मजाल है तीन महीने तक दोबारा नज़र लग जाए। अगर छोटा बच्चा है उसे नज़र लगती है तो उसको गले में भी पहना सकते हैं। उसको चार दिन बाद चेंज कर दो, सात दिन तक पहने रहने दो। जब वो सूख जाएंगे तो ताकि डस्टबिन में डाल दो। हम दोनों तरीकों से नज़र उतारते हैं। दूसरा होता है आपने नींबू लेने हैं, दो सौ ग्राम नींबू, एंटी क्लॉक उतारने हैं और जहाँ चौरस्ता है वहाँ रख देने हैं।
अच्छा।
एक नींबू मारना है आपके ऊपर से एंटी क्लॉक, उसको गैस पे जला दो, वो फट जाएगा। आप देखो जिसको नज़र लगी होगी ठां करके फटेगा, it means उसकी बहुत गंदी नज़र है। और जिसका नहीं फटता it means उसको नज़र नहीं है, उसको सिर्फ ऐसे लगता है कि उसको नज़र लगी है। तो ये सब चीज़ों से बहुत जल्दी नज़र उतरती है।
अच्छा, एक और चीज़, अभी जैसे हम लहसुन की बात कर रहे हैं, पुराने टाइम की बात करें, मुझे नहीं पता आज के टाइम में लोग ये चीज़ करते हैं।
हम्म हम्म
जैसे गांव में कई बारी जब हम भी अपनी बात करें, मैं अपनी बात करूं, गांव में जब बहुत छोटे होते थे, मेरी दादी नानी के घर जब जाना, तो रात के टाइम जब हम उनके घर से मैं किसी के घर, जैसे दूरी पे घर होता था रिश्तेदारों का, तो जाना, तो मेरी नानी जो होती थी वो बोलती थी कि अपनी हाथ में लहसुन की दो कलियां लेके जाना, ऐसे बाहर नहीं जाना।
हम्म हम्म
तो हम छोटे बच्चे होते तो हमें लगता तो नानी कौन सी बात कर रहे हो ऐसा, और आपने अभी ये लहसुन का उपाय बताया तो ये काम करता है और लहसुन कहीं ना कहीं आपको बुरी नजर से बचाता है।
यस हम्म हम्म बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बचाता है।
हम्म
बच्चा छोटा है तो आप उसको हींग भी बांध सकते हो।
हम्म,
जब हींग बंधी होती है तब भी बच्चे के पास कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं आती, क्योंकि जब बच्चा चालीस दिन का होता है तो उसके पास नेगेटिव एनर्जीज रहती हैं, है ना। जिनको शरीर नहीं मिला, कोई चार चारों तरफ घूमती रहती हैं, वो आने की कोशिश करती है, यस, वो आने की कोशिश करती हैं, किसी शरीर में प्रवेश करने की कोशिश करती हैं, तब भी हम बच्चे को हींग बांधते हैं, है ना।
जब बच्चा पैदा होता है। हम्म, अच्छा,
या हनुमान चालीसा रख देते हैं तकिए के नीचे, या लोहे की कोई चीज़ रख देते हैं, चाकू रख देते हैं, हाँ
हम्म, चाकू रखते हैं, माचिस की डिब्बी रखते हैं, कुछ भी। ओ, तो ये कहीं ना कहीं इसके पीछे कारण है ये, क्योंकि आजकल के जो बच्चे हैं, जो आजकल की लड़कियां, वो इन चीज़ों को उनको लगता है कि ये क्या है, मतलब ऐसे के ऊपर कहीं।
जी। हम्म, लेकिन ये काम करती है, फिटकरी से भी नज़र उतरती है।
हम्म,
आप फिटकरी का एक टुकड़ा ले लो, अपने ऊपर से एंटी क्लॉक उतार के उसको गैस पे जला के देखो, जिसकी नज़र लगी उसका पूरा फेस बन जाएगा उस पर।
सच में
बिल्कुल, तो इससे भी नज़र बहुत जल्दी उतरती है, इसलिए ये सब चीज़ें काम करती हैं।
काम करती हैं।
अच्छा, एक और चीज़, पैसों की किल्लत। हमारे पास इतने सारे व्यूवर्स हैं, उनके जो हमारे पास मेल्स, ईमेल और हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहे हैं कि दोनों मियाँ बीवी जॉब करते हैं, दोनों बड़े लिमिटेड से खर्चे करते हैं, लेकिन एंड ऑफ द मंथ फिर भी यही होता है कि कुछ नहीं बचा। तो पैसों की किल्लत को लेके, पैसों की बरकत को लेके कि पैसे बचें, उसके लिए कोई खास रेमेडी?
हम्म। उसके लिए देखो, अगर आपके पैसे नहीं बच रहे हैं, या तो कहीं आपके घर में वास्तु दोष है, है ना, बिकॉज अगर साउथ ईस्ट अग्निकोण है, वहाँ पर पानी आ जाता है तो भी हमारे पैसे ड्रेन हो जाते हैं।
अच्छा।
साउथ वेस्ट की एंट्री होती है तो भी पैसे हमारे ड्रेन हो जाते हैं। तो इनको बैलेंस करना है। साउथ ईस्ट में एक रेड बल्ब जला दो, अग्नि को क्रिएट कर दो। अगर वहाँ वाटर है तो हमने वाटर की जगह उधर अग्नि क्रिएट कर दी, है ना। वहाँ पे लाल दंत मंजन का एक डिब्बा रख दो, है ना, उससे क्या होगा, तब भी वो अग्नि क्रिएट हो जाएगी उस जगह की, और आपकी सेविंग्स होनी शुरू हो जाएंगी। आप ये छोटे छोटे उपाय करके इसका क्या फ़ायदा ले सकते हो, हैरान रह जाओगे।
अच्छा, आ, ठीक है अंजू जी, अभी हम बात करते हैं बच्चों के ब्रेन के बारे में, बच्चों की समझ के बारे में। कई बार क्या होता है कि छोटे बच्चे जो हैं घर में, वो बात अगर पेरेंट्स की नहीं मानते तो समझ में आता है कि वो बहुत ही छोटे हैं और अभी उनको अपना अच्छा बुरा नहीं पता, दैट्स वाई वो चीज़ों को निगलेक्ट कर रहे हैं, पेरेंट्स की बात नहीं मान रहे।
हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन जब बात आती है बड़े बच्चों की, जब बच्चों में एक समझ आ जाती है, एक मैच्योरिटी आ जाती है, और कई बार ऐसा देखा गया कि बच्चों की शादी तक हो गई है लेकिन फिर भी उनको अपने अच्छे बुरे की समझ नहीं होती। और ऐसे में क्या होता है कि कई बार पेरेंट्स जो हैं या उनके कोई बड़ा भाई है, बड़ी बहन है, उनको समझाने की अगर कोशिश करते हैं कि नहीं भाई तुम गलत कर रहे हो या नहीं बहन तुम गलत कर रहे हो, बट फिर भी उनको अपना अच्छा बुरा नुकसान समझ ही नहीं आता। एक नुकसान होने के बाद सेकंड नुकसान भी वो मतलब उनको हो जाता है, फिर भी बुद्धि जो है उनकी समझ नहीं पाती। तो ये किस के कारण होता है?
बुध या तो गुरु ज्ञान का कारक, उनका गुरु एक्टिवेट अच्छा से नहीं है, छः आठ बारह में बैठा है, वक्री होके बैठा है या नीच का होके बैठा है।
हाँ।
अगर बुध भी खराब है, दो ग्रह हैं जो हमारी बुद्धि को और हमारे ज्ञान को हमें बैलेंस करते हैं। अगर हमारी बुद्धि अच्छी नहीं है, नीच का हो गया बुध, तो हमारी नीचता लिए हुए हम हो जाएंगे। हम कुछ भी सोचेंगे सिर्फ अपने लिए सोचेंगे, दूसरे के लिए नहीं सोचेंगे, उसका जितना मर्जी नुकसान हो।